Hi everyone, I am Aditi Rana. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश के बेसिक पार्ट सेकंड है ये, और अब इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Subject की। जो Subject होता है वो किसी भी सेंटेंस के हीरो की तरह होता है, वो मेन होता है, ठीक है। और फ्रेज और क्लॉज क्या होते हैं, एक सेंटेंस के, एक वाक्य के हिस्से होते हैं। तो ऐसे मान लीजिए कि Subject एक हीरो है और उसके दो दोस्त हैं, फ्रेज और क्लॉज, ठीक है। फ्रेज को आप हिंदी में क्या कहोगे, वाक्यांश, और क्लॉज को आप हिंदी में क्या कहते हो, उपवाक्य, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेज डायग्राम इसलिए बनाया है ताकि एक चीज बता सकूं कि फ्रेज जो होता है वो एक बेचारा गरीब इंसान की तरह मान लो कि ना तो बेचारे पे Subject होता है और ना ही उस पे वर्ब होती है, लेकिन जो क्लॉज है वो एक रिच इंसान की तरह है जिसमें पैसा तो बहुत है लेकिन उसे ये नहीं पता कि इसे कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। यानी क्लॉज के पास Subject भी है और इसके पास वर्ब भी है, ठीक है, लेकिन फिर भी अपने पूरे मीनिंग को प्रेजेंट करने के लिए, अपना पूरा कंप्लीट मीनिंग देने के लिए ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है सेंटेंस पे, ठीक है। सो, अब इन्हें थ्योरी में भी देख लेते हैं। Phrase, group of words which give sense but not complete sense, it has neither subject nor verb. Phrase क्या होते हैं, वाक्यांश वो शब्द होते हैं, वो शब्दों के समूह होते हैं जो सेंस तो देते हैं लेकिन पूरा सेंस नहीं देते हैं, क्योंकि इनके पास ना तो Subject होता है और ना ही वर्ब होती है। कुछ एग्जाम्पल दिए रखे हैं, विद ग्रीन आईज, किसकी ग्रीन आईज है हमें नहीं पता पड़ रहा, ठीक है, और ग्रीन आईज के बारे में हम क्या कहना चाह रहे हैं ये भी नहीं पता पड़ रहा, ठीक है। ऑफ गोल्ड, अब गोल्ड का क्या है, क्या बना है, ज्वेलरी है, घर है, महल है, क्या है, हमें कुछ नहीं पता। एट द बॉटम, नीचे, किसके नीचे, ठीक है, on road, in the class, ठीक है। तो यानी कि फ्रेज वो वर्ड्स हैं जो कि पूरा मीनिंग नहीं देते हैं क्योंकि इन बेचारों के पास Subject और वर्ब नहीं होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक ट्रिक देख लेते हैं। जनरली जो फ्रेज होते हैं वो स्टार्ट होते हैं प्रीपोजिशन से। प्रीपोजिशन हम आगे की क्लासेस में करेंगे, लेकिन अभी यहाँ पे एक चार्ट देख लेते हैं। ये है प्रीपोजिशन, ठीक है। जैसा कि हमने अभी देखा कि एट हमने देखा था स्टार्टिंग में, हमने ऑफ देखा था, हमने विद देखा था, ऑन देखा था, ठीक है, इन देखा था, ऑन देखा था, एट देखा था। तो ये क्या है, प्रीपोजिशन। तो जनरली जो फ्रेजेस होते हैं, 90% जो फ्रेजेस होते हैं वो किससे स्टार्ट होते हैं, प्रीपोजिशन से स्टार्ट होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लॉज की, ठीक है, जिसे हिंदी में आप उपवाक्य कहते हो, ठीक है। It is a part of the sentence which contain a subject and verb. Clause वो हिस्सा है किसी भी सेंटेंस का जिसके पास Subject भी है और जिसके पास वर्ब भी है, लेकिन फिर भी ये अपना पूरा मीनिंग देने के लिए सेंटेंस पर डिपेंड करते हैं, तभी इनका पूरा मीनिंग हमें क्लियर होता है, ठीक है। यहाँ पे भी एक ट्रिक है, कंजंक्शन से स्टार्ट होते हैं ये और इनके पास Subject और वर्ब होती है, यानी कि स्टार्ट कैसे होगा कोई क्लॉज के, कोई कंजंक्शन आएगा और उसके बाद आएगा Subject और उसके बाद आएगा वर्ब, ठीक है।
कंजंक्शन जैसे what, if, whether, W H type के जो वर्ड्स होते हैं, where, wherever, whereas, while, whose, तो ये सब जो है आपके डब्ल्यू एच वर्ड हैं, ये आपके कंजंक्शन की तरह वर्क करते हैं। तो कभी भी आपको कुछ दिखे किसी सेंटेंस का हिस्सा जो कंजंक्शन से स्टार्ट है तो वो क्लॉज होता है, ठीक है। यहाँ पे कुछ कंजंक्शन दे रखे हैं चार्ट, और आगे की फर्दर क्लासेस में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक। यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं। If you come I will teach. तो हमें ये बताना है कि जो ब्लू अंडरलाइन पार्ट है ये क्या है। तो देखो इफ लिखा है यानी कि कंजंक्शन है, you subject है, कम वर्ब है, यानी कि ये क्या है, ये क्लॉज है, ठीक है। Next, I met him when he was in the class. अब इस सेंटेंस में क्लॉज भी है और फ्रेज भी है। क्लॉज कौन सा है, व्हेन यानी कि कंजंक्शन, ही सब्जेक्ट, वॉज यानी कि वर्ब। तो यहाँ पे क्या होगा, conjunction plus subject plus verb मिल गया, यानी कि ये तो क्लॉज है जो कि ब्लू कलर से दिखाया है। लेकिन अब बात करते हैं जो पर्पल कलर से लिखा है इन द क्लास. इन हमारा एक प्रीपोजिशन है, तो ये क्या हो गया, फ्रेज हो गया। इन द क्लास एक फ्रेज हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखते हैं सब्जेक्ट क्या होता है। अब इसे डिटेल में पढ़ते हैं। Subject who perform any action. Subject वो होता है जो कोई भी कार्य करता है, जो व्यक्ति कार्य करता है ना, या जिसके बारे में किसी सेंटेंस में बात की जा रही होती है, वही हमारा कर्ता होता है, वही हमारा सब्जेक्ट होता है। लेकिन बात हम तीन चीज़ों की ही कर सकते हैं कभी भी। पॉसिबिलिटी क्या है कि हम किसी पर्सन की बात कर रहे हैं, किसी व्यक्ति की बात कर रहे हैं, या हम किसी जगह की बात कर रहे हैं, या हम किसी चीज़ की बात कर रहे हैं, ठीक है। कि मैं पर्सन की बात कर रही हूँ कि आज मिल्क मैन नहीं आया, ठीक है, या मैं किसी प्लेस की बात कर रही हूँ कि गोवा बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है, या मैं किसी चीज़ की बात कर रही हूँ कि मेरा पेन है वो खो गया है। तो क्या हुआ, या तो मैं किसी जगह की बात करूंगी, या किसी इंसान की, या फिर किसी चीज़ की। यानी कि बेसिकली सब्जेक्ट क्या है, नाउन है, ठीक है, क्योंकि पर्सन, प्लेस, थिंग क्या होता है, नाउन होता है, जो कि हम बचपन से पढ़ रहे हैं। तो सब्जेक्ट क्या है, नाउन है। लेकिन क्या सिर्फ नाउन है? नहीं, कुछ चीज़ें होती हैं जो नाउन के इक्विवेलेंट होती हैं, यानी कि नाउन के समान होती हैं, वो भी सब्जेक्ट की तरह सेंटेंस में काम करती हैं। अब हम देख लेते हैं वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं। सबसे पहले नाउन की हम बात कर ही चुके हैं कि सेंटेंस में सब्जेक्ट की तरह नाउन वर्क करता है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट तो क्लियर हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं प्रोनाउन। हम ऑलरेडी जानते हैं कि प्रोनाउन वो वर्ड्स होते हैं जिन्हें नाउन की जगह इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो प्रोनाउन भी सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल किए जाते हैं सेंटेंसेस में, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेज और क्लॉज हम जस्ट अभी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इन्फिनाइट एंड जेरंट की। इन्फिनाइट क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब आप टू लगा लेते हो तो वो इन्फिनाइट हो जाता है, ठीक है। जेरंट क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब आप I N G add कर लेते हो तो वो जेरंट होता है, ठीक है।
नेक्स्ट, तो ये भी इन्फिनाइट एंड जेरंड भी कैसे वर्क करते हैं, ये वर्बल नाउन की तरह वर्क करते हैं, क्योंकि यहाँ पे वर्ब है, ठीक है, तो इसलिए ये वर्बल नाउन की तरह वर्क करते हैं और ये भी सब्जेक्ट की तरह वर्क करते हैं किसी सेंटेंस में। नेक्स्ट बात करते हैं इट। इट को डमी सब्जेक्ट कहा जाता है। डमी सब्जेक्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये निर्जीव वस्तुओं के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ इट इज संडे टुडे, आज संडे है, तो इट क्या है? ये एक निर्जीव के इंट्रोडक्शन के लिए यूज हुआ है, इसलिए इसे कहा जाता है डमी सब्जेक्ट। नेक्स्ट बात करते हैं देयर। इसे कहा जाता है इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट। क्यों? क्योंकि ये किसी जीवित का परिचय देने के काम आता है, ठीक है। तो there, there are five members in my family, मेरे परिवार में पांच सदस्य हैं, तो पांच सदस्य हैं, हम, मैं लिविंग की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो देयर क्या है? एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, ये जीवित लोगों के परिचय देने के काम में आता है। या मैं कहूँ देयर वॉज अ किंग, तो किंग क्या है? एक जीता जाता व्यक्ति है, राइट। तो देयर उसके इंट्रोडक्शन में इस्तेमाल किया गया है, यानी कि देयर का इस्तेमाल भी आप इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट की तरह कर सकते हो। तो अब तक हमने देखा कि आठ ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, noun, pronoun, phrase, clause, infinitive, gerund, it and there, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे आएगा? क्वेश्चन आएगा कि among these which can be used as a subject. आपके पास चार ऑप्शन होंगे, ठीक है, और इनमें हो सकता है इन आठों में से कोई तीन दिए हुए हो और एक कुछ और दिया हो, और पूछा जाएगा कि बताइए इनमें से सब्जेक्ट की तरह किसे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ये भी पूछा जा सकता है कि फाइंड द सब्जेक्ट। आपको एक सेंटेंस दे दें और बोले कि इसमें से सब्जेक्ट को फाइंड करो, ठीक है। For example last time super TET में आया था on the top of the hill lives a hermit, ठीक है, पहाड़ी के ऊपर एक सन्यासी रहता था, एक साधु रहता था। तो इसमें पूछा गया था कि सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट लास्ट में दे रखा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, ठीक है। तो हर्मिट यहाँ पे सब्जेक्ट था। नेक्स्ट हम एक चीज समझेंगे, वर्बल नाउन। वर्बल नाउन क्या होता है? Infinitive और जो जेरंट होती है वो वर्बल नाउन की तरह वर्क करती है। अब कैसे करती है ये डिटेल में देखेंगे। सी हियर, सबसे पहले बात करेंगे Infinitive की। सी, याद रखने की ट्रिक क्या है, देखिए Infinitive में आपको टी दिखाई दे रहा है और ऐड जो आपको करना है वो भी वर्ड टी से स्टार्ट होता है, ठीक है। Infinitive जब हम वर्ब की बेसिक फॉर्म में यानी कि उसकी फर्स्ट फॉर्म में टू को ऐड कर देते हैं तो वह वर्बल नाउन की तरह बिहेव करने लगती है, ठीक है। और इसी को आप Infinitive कहते हो। फॉर एग्जाम्पल जब मैंने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ली और उसमें टू ऐड कर दिया तो मेरा बन गया go, to go, to walk, to smoke, to eat. तो इस तरह के वर्ड्स बन गए। ये है Infinitive के एग्जाम्पल और ये मैं यूज कर सकती हूँ एज ए सब्जेक्ट और इसीलिए इन्हें कहा जाता है वर्बल नाउन, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जेरंड की। जब बेसिक फॉर्म होती है वर्ब की, यानी कि जो फर्स्ट फॉर्म होती है वर्ब की, उसमें आप आईएनजी जोड़ देते हो। अब याद कैसे रहेगा कि आईएनजी जोड़ना है? देखिए ये जी से स्टार्ट होता है जेरंड, ठीक है, और आपको जोड़ना क्या है, आईएनजी, ठीक है। तो अब याद रहेगा कि Infinitive में टू ऐड करना है और जेरंड में आईएनजी ऐड करना है, ठीक है। तो जेरंड में क्या होता है, बेसिक फॉर्म जो वर्ब की होती है, जब मैं उसमें आईएनजी जोड़ूंगी, ठीक है, हिंदी में इसका अर्थ होता है न नी ने, तो जब मैं जोड़ती हूँ तो क्या होता है, यह वर्बल नाउन की तरह बिहेव करने लगता है। फॉर एग्जाम्पल गोइंग, ईटिंग, ठीक है। आपको ये पता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है, गो। वहां पे मैंने क्या किया था Infinitive में टू गो, लेकिन यहाँ पे आईएनजी जोड़ा है तो यहाँ पे क्या हो गया है, गोइंग, ईटिंग, वॉकिंग, स्मोकिंग, ठीक है। और ये वर्बल नाउन की तरह वर्क करते हैं, यानी कि इन्हें सेंटेंस में सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। एक और चीज देखेंगे, क्योंकि इन दोनों की जो फॉर्मेशन होती है, जो निर्माण होता है, वो किससे होता है, वर्ब की बेसिक फॉर्म से, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से, इसलिए ये इंटरचेंजेबल है। Infinitive को आप जेरंड में कन्वर्ट कर सकते हो और जेरंड को Infinitive में कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि ये दोनों फर्स्ट फॉर्म से ही बनी है, ठीक है। तो अगर मैं गो लिख रही हूँ तो टू गो भी लिख सकते हो या गोइंग भी कर सकते हो, यानी कि इन दोनों को इंटरचेंज करना आपस में बहुत ही ज़्यादा ईजी है और हम करते हैं इंग्लिश में, ठीक है। क्वेश्चन है, to walk is a good exercise, here the underline word is dash. एक सेंटेंस हो सकता है आपको दिया जाए, है ना, कि to walk is a good exercise, टहलना एक अच्छी एक्सरसाइज है। तो यहाँ पे जो अंडरलाइन हमने कर दिया टू वॉक, ये क्या है? पहली बात, क्योंकि ये वर्बल नाउन है ना, तो इसलिए ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है यहाँ पे। दूसरी बात, टू लगा है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, इसलिए क्या है, Infinitive. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, walking is a good habit. अब यहाँ पे क्या हुआ, पहली बात ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है, दूसरी बात ये क्या है, ये जेरंट है, क्योंकि यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा है, ठीक है। नेक्स्ट, स्मोकिंग किल्स, यहाँ पे भी क्या है, ये सब्जेक्ट है, ठीक है, और ये जेरंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछे, क्वेश्चन में लिखा है डैश इज वेल्थ, तो यहाँ पे क्या फिल किया जाएगा, हेल्थ फिल किया जाएगा या टू हेल्थ फिल किया जाएगा? तो इसका सही आंसर होगा हेल्थ फिल किया जाएगा, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था कि Infinitive में हम वर्ब से पहले टू लगा देते हैं, लेकिन हेल्थ क्या है, स्वास्थ्य क्या है, ये तो एक नाउन है, तो यहाँ पे थोड़ी ना इसके पहले टू लगाएंगे, तो सही आंसर क्या होगा, health is wealth. Next, to err is human and dash is divine. गलती करना इंसान का काम है और माफ कर देना भगवान का काम है, ठीक है। चार ऑप्शन है, तो इनमें से सही कौन सा होगा?
टू एरर यहाँ पे क्या है? Infinitive है, है ना, टू एरर। तो same parts of speech use करते हैं किसी भी सेंटेंस में ताकि वो बैलेंस हो सके, इसलिए यहाँ पे भी हम कुछ ऐसा ही यूज करेंगे जो Infinitive होगा। और यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है यहाँ पे कौन सा होगा, टू फॉरगिव। तो यहाँ पे आएगा to err is human, to forgive is divine. See, because एक सेंटेंस में हमेशा समान पार्ट्स ऑफ स्पीच का ही यूज किया जाता है। इस वीडियो में इतना ही, अंत तक देखने के लिए शुक्रिया।